तो गाइस आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि how to install a VS Code. तो गाइस काफ़ी लोग जो बिगनर्स होते हैं या फिर जो भी एक ऐसे बिगनर न्यू प्रोग्रामर होते हैं जो कि coding करना चाहते हैं, उनके दिमाग में बस एक एक ही क्वेश्चन उठती है कि अगर हमें सी प्लस प्लस की प्रोग्रामिंग करनी हो या फिर हमें जावा स्क्रिप्ट की प्रोग्रामिंग करनी हो या फिर हमें पाइथन की प्रोग्रामिंग करनी हो या फिर हमें H T M L C S S की वेब डेवलपमेंट की कोड करनी हो या पी एच पी की कोड करनी हो, तो हम एक ऐसी आईडी को चूज़ करते हैं जो कि एक हमें एक अच्छा सा मतलब प्लेटफॉर्म और एक अच्छी सी यूआई बिल्ड करके दे, जहाँ पे काफ़ी सारे एक्सटेंशंस प्रोवाइड मिल जाए और काफ़ी सारे नए फीचर्स लुक के साथ वो हमें प्रोवाइड करे। तो आज हम वही बात करेंगे कि एक V S Code, Visual Studio Code एक ऐसी नामक I D E है जो कि हमें एक ऐसी यूआई प्रोवाइड करती है जहाँ पे हम किसी भी लैंग्वेज को हम कोड कर सकते हैं, या चाहे वो पी एच पी हो, चाहे वो जावा स्क्रिप्ट हो, या फिर वो सी प्लस प्लस में कोड हो या फिर जावा में कोड हो, कोई भी कोड हो, किसी भी लैंग्वेज की कोड हो, वो हमेशा विजुअल स्टूडियो कोड को सपोर्ट करेगी। और इसमें एक अच्छे ऐसे फीचर्स हैं जो कि आप उसके पैकेज लाइक आप उसके पैकेज या जावा यूज कर रहे हो तो आप उसके जे डी के you J D K install करके आप Vs Code के साथ आप अटैच कर सकते हो, या फिर आप सी प्लस प्लस यूज कर रहे हो तो आप मिनजी डब्ल्यू नामक एक फाइल को इंस्टॉल करके लाइक कंपाइलर को इंस्टॉल करके आप इसमें उसको इसके साथ सेटअप कर सकते हो, या फिर आप जावा स्क्रिप्ट यूज कर रहे हो या फिर आप H T M L C use कर रहे हो, मतलब किसी के लिए भी यूज कर रहे हो, आप Vs Code ईजिली आप इंस्टॉल कर सकते हो एंड ये ईजिली अवेलेबल है जो फ्री ऑफ कॉस्ट मिलने वाली है। तो गाइस हम बिना टाइम वेस्टिंग हम चलते हैं अपने ब्राउजर पे और ब्राउजर को ओपन करेंगे और ब्राउजर को ओपन करते हैं यहाँ पे हम टाइप करने वाले Vs Code. तो guys V S Code type करने के बाद आपको यहाँ पे कुछ नहीं करना। Vs Code के बाद जो फर्स्ट वाली वेबसाइट दिख रही है ना आपको, ये वाली वेबसाइट, इस पर आपको क्लिक करना है। और जैसे ही इंस्टॉल, जैसे ही ये साइट खुलेगी तो यहाँ पे देखो क्या कह रहा है, version 1.57 now available, ठीक है। तो ये अवेलेबल है, तो आप चाहो तो इसको कर सकते हो, अदरवाइज कोई डिपेंड नहीं करेगा आपको। आप चाहो तो यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो, या फिर यहाँ पे देखो, यहाँ पे ना तीनों प्लेटफॉर्म के लिए ये Vs Code अवेलेबल है, वो मैकबुक हो या फिर वो Linux पे हो या फिर वो Windows पे हो, ये किसी भी प्लेटफॉर्म पे फ्री ओपन सॉफ्टवेयर है जो एक डेवलपर के लिए बहुत ही अच्छी न्यूज़ है। और ये जो है ये एक माइक्रोसॉफ्ट की तरफ से रहने वाली है ये। तो ये, ये जो Vs Code है, माइक्रोसॉफ्ट कंपनी ने Vs Code को बनाया है, ये कोई शक नहीं है। तो आप इसको यूज़ करके आप बेसिकली फ्री होके, फील होके कोड कर सकती है, कोई चार्ज नहीं लगेगा, कोई पैसे नहीं, कोई चार्जेस नहीं देने आपको इसमें।
तो सब कुछ फ्री रहने वाला है। सिंपली आप यहाँ से Windows पे क्लिक करके आप इंस्टॉल कर लो। Windows आपके सेवन हो, एट हो, टेन हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। उसकी जो भी सिक्सटी फोर बिट हो, थर्टी फोर बिट हो, वो अपने अकॉर्डिंग अपना एडजस्ट कर लेता है। जब आप इंस्टॉलेशन प्रोसेस करते हो तो वहाँ पे आपसे पूछा जाएगा, तो आप वहाँ से कर सकते हो। सिंपली आप यहाँ से इंस्टॉल पे क्लिक करो तो इंस्टॉल हो जाएगा। मेरा ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है Vs Code, तो मैं यहाँ पे अपना नहीं चाहता कि मैं अपना नेट वेस्ट करूँ, ठीक है, क्योंकि मेरे पास वाईफाई नहीं है, सीरियसली बताऊँ तो। आप चाहो तो यहाँ से इंस्टॉल कर लो और इंस्टॉल करने के बाद आप सेटअप की सिम कुछ रिक्वायरमेंट्स होती है जो कि आपको next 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 बस नेक्स्ट नेक्स्ट ही करने जाना है, सब फिनिश हो जाएगा, ठीक है। तो आपको बस इतना करना है और इतना करने के बाद जैसे ही आपके पीसी में Vs Code install हो जाएगी तो आपको जस्ट उसको ओपन करना है और कुछ नहीं करना। अगर आप वेब डेवलपर हो तो आप वेब डेवलपर के लिए कुछ नहीं करना, सिंपली आपको जाना है यहाँ लास्ट वन फीचर्स पे और यहाँ पे देखो इतने सारे स्निपेट आपको मिल जाते हैं। तो जिसमें से मैंने यहाँ पे यहाँ पे आप सर्च मारो H T M L C S S, H T M L C S S, तो आपको यहाँ से काफ़ी सारे सपोर्ट से एक्सटेंशन मिल जाएंगे जो एक्सटेंशन आपके वेब डेवलपमेंट में इन्हेंस कर सकती है, जो आपको वेब डेवलपमेंट वेब डेवलपमेंट करने में आपको बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल हो सकती है। अगर आपको कोड लिखना हो, अगर आपको कुछ भी लिखना हो तो आप जस्ट एक क्लिक से आपको ऑलरेडी वो बॉयलर प्लेट अवेलेबल देता है। तो गाइस आप यहाँ से कर सकते हो। अगर आप सी प्लस प्लस यूज़ कर सकते हो तो आप उस, आपको इसमें मिन जे डब्ल्यू फाइल आप इंस्टॉल करना पड़ेगा और वो आपको सिस्टम वेरिएबल के साथ आपको अटैच करनी पड़ेगी उसके पैथ पाथ को, फिर आपको Vs Code वो एग्री करता है आपके V C plus plus code को रन करवाने के लिए, ठीक है। तो सेम गाइज आप ऐसे ही करके Vs Code install करो एंड Vs Code पे आप जितनी भी कोड करोगे डोंट वरी गाइज, ये आपको फ्री ओपनली सॉफ्टवेयर के साथ साथ आपको सारी चीज़ आपको प्रोवाइड करवा देता है। अगर आप चाहते हो कि ये सारी चीज़ों पे मैं एक अच्छी से सेपरेटली वीडियो बना दूँ तो प्लीज़ गाइज नीचे कमेंट सेक्शन में बता दें कि हाँ इस पर मेरे को पूरे वीडियोस चाहिए एंड डोंट वरी मैं इसे पूरी वीडियोस आपको Vs Code की पूरी सीरीज़ बना के मैं आपको प्रोवाइड करवा दूंगा। तो thank you so much guys, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में and keep support, keep love and thank you so much for watching this video and take care guys.